नमस्कार, आप सुन रहे हैं kahani gold. आइए दोस्तों सुनते हैं मीनू त्रिपाठी जी की लिखी कहानी अम्मा। देखो, अब बार बार मुझे चलने को मत कहो। अगले महीने भोपाल जाएंगे बस। मनी की झुंझलाहट से हैरान दुष्यंत कुछ पल उसके चेहरे को ताकने के बाद बोले, मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है कि भोपाल जाने को लेकर तुम इतनी उत्साहित भी थी। रिजर्वेशन भी हो गया, पर जब पैकिंग का टाइम आया तो तुमने भोपाल जाना एक महीने के लिए टाल दिया। हाँ, अब क्या कहूँ, अभी लग रहा है कि हड़बड़ी में पैकिंग ठीक नहीं है। एक महीने में मैं धीरे धीरे आराम से सामान समेट लूंगी। तुम क्यों समेटोगी? मूवर्स एंड पैकर्स करेंगे सब। तुम कहो तो अभी भी छुट्टी बढ़वा सकता हूँ। तीन दिन में पैकिंग हो जाएगी, हम आराम से भोपाल जा सकते हैं। ना ना, इतनी जल्दी में नहीं। अभी तो तुम अमोघ को हॉस्टल में छोड़कर ऑफिस ज्वाइन कर लो। तुम्हारा मन नहीं करता है अमोघ का हॉस्टल देखने का? भगवान का शुक्रिया अदा करती हूँ जो तुम्हारी पोस्टिंग भी भोपाल आई है और इसे एनआईटी भोपाल मिला। अब कोई चिंता नहीं है, जब चाहूंगी देख आऊंगी इसे। क्या यार, सालों बाद तो ये दिन आए हैं कि साथ साथ रहें, पर तुम न जाने किन झमेलों में अभी भी फंसी हो। जानता नहीं हूँ क्या तुम्हें, जरूर दिमाग में कुछ चल रहा होगा, वरना एक दिन भी यहाँ रुकने की कोई वजह नहीं है। वजह है दुष्यंत। सहसा उसके मुंह से निकला तो वह खुद पर ही खींच गई। परेशान सी वह कुर्सी से उठती, उससे पहले ही दुष्यंत ने ढिठाई से उसके हाथ को पकड़कर खींच लिया और सीधे उसकी आंखों में झांकते हुए बोले, बोलो ना, क्या वजह है? दुष्यंत की जिद से परेशान चिढ़ी सी मनी बोली, ओफो, तुम तो पीछे ही पड़ जाते हो, जैसे मैं बोलूंगी और तुम समझ जाओगे। हिंदी अंग्रेजी के अलावा कोई और भाषा भी सीख ली है क्या? मतलब? मतलब चाइनीज या फिर स्पेनिश, उसमें समझाओगी तो थोड़ी मुश्किल होगी। उफ, मजाक सूझ रहा है तुम्हें और मुझे कितना काम है। मुझे साथ ले जाने के लिए ये बेताबी तब न दिखाई जब उम्र थी, तब तो बच्चों समेत यहीं छोड़ दिया। मनी के उलाहने पर दुष्यंत मायूसी से उसे देखते हुए बोले, अपने बच्चों के भविष्य के लिए अलग रहे ही हैं। अब जब वो अपने नए जीवन में प्रवेश कर रहे हैं, फिर हम क्यों अलग रहें? बोलो ना, कोई कारण है क्या? तुम नहीं समझोगे। क्यों नहीं समझूंगा? दुष्यंत उसे अजीब तरह से देख रहे थे, पर मनी अब भी यूं चुप बैठी थी मानो जवाब हो पर शब्द न हो। क्या बताए, बताए भी तो क्या दुष्यंत और अमोघ समझेंगे? पिता पुत्र उसे मनाने में लगे हैं साथ भोपाल चलने के लिए, पर वो कैसे जाए? कल अविका आने वाली है।
आठ नौ महीने बाद उसकी शादी हो जाएगी। उसने बड़े चाव से अपने कुंवारेपन की मौज मस्ती भरी। बीस दिन की छुट्टियाँ ग्वालियर के नाम कर दी हैं। एक बार फिर वह यहाँ रहकर कुछ समय अपने पुराने दोस्तों के साथ बिताना चाहती है। बेटी की इसी इच्छा का मान रखने के लिए उसने एक महीने और ग्वालियर रुकने का मन बनाया। दुष्यंत कारण जानेंगे तो उसकी कोरी भावुकता का मजाक बनाएँगे। क्या पता नाराज हो उस पर भी और अविका पर भी। दुष्यंत के कहने पर शायद अविका ग्वालियर आने की जिद छोड़ भोपाल चली भी जाए, पर वह खुद भी तो उसकी इस छोटी सी ख्वाहिश को पूरा करना चाहती है। क्या हुआ, कुछ बताओ तो? दुष्यंत के टोकने पर विचारों के भंवर में फंसी मनी संभल कर बोली, वजह कोई खास नहीं है दुष्यंत, दरअसल अविका के लिए यहाँ से कुछ खरीदारी करना चाहती हूँ। भोपाल नई जगह होगी, नई जगह पर सब ढूंढना पता लगाना पड़ता है, ये शहर जाना पहचाना है। मन तो था कि शादी भी यहीं से कर लेते, पर जानती हूँ तुम राजी नहीं होगे। बिल्कुल सही सोचा तुमने, शादी तो भोपाल से ही होगी। शॉपिंग भी यहाँ से करने की ज़रूरत नहीं है, सामान वहीं से जुटेगा, यहाँ से लाद कर ले जाने का कोई मतलब नहीं है। बात समझने की कोशिश करो, कम से कम कपड़े लत्ते जेवर लेने देने का सामान यहाँ से ले लेंगे, जान पहचान का फ़ायदा मिलेगा। मनी ने भरसक गंभीरतापूर्ण मुद्रा में कहा, ताकि उसके रुकने के कारण को पूरा वजन मिले। पर दुष्यंत तो हंस दिए और बोले, इतना क्या लगाव हो गया है इस शहर से? पहले तो यहाँ से जान छुड़ाना चाहती थी, अब जबकि बच्चे बड़े और सेटल हो गए, यहाँ रुकने की कोई वजह नहीं है। वाह, वहाँ सारी सुविधाएं तुम्हारा इंतजार कर रही हैं। मैं इंतजार कर रहा हूँ और तो और, अब तो अमोघ भी वहीं रहेगा, और तुम हो कि खरीदारी के लिए यहाँ रुक रही हो। देख लो, चल सको तो चलो। अरे अब छोड़ो, अगले महीने तक मैं चलने की पूरी तैयारी रखूंगी। अभी समय भी कहाँ बचा है। अब मुझे उठने दो भाई, बहुत काम है, बेसन के लड्डू बनाने हैं। कहती हुई मनी रसोई में चली आई। बेसन की सौंधी महक कुछ ही देर में घर में फैलने लगी थी। लड्डू बांधती मनी सोच में डूब गई, किस तेजी से वक्त भागा है। याद आया जब वो इस शहर में आई थी, कहाँ सोचा था कि जीवन का बड़ा और महत्वपूर्ण हिस्सा ग्वालियर में बीतेगा। सालों साल वह बच्चों के साथ इस शहर में रुक जाएगी। करीब आठ साल पहले दुष्यंत यहीं पर एसडीएम बनकर आए थे। ढाई तीन सालों तक ऐशो आराम की जिंदगी बिताने के बाद कठिन था बच्चों के साथ अकेले रहना, पर क्या करती। इस शहर के जिस स्कूल में एडमिशन के लिए माता पिता के जूते घिस जाते हैं, उस नामे स्कूल से नाम कटवा कर अमोघ और अविका को छोटे छोटे कस्बे नुमा शहरों में ले जाती। ग्वालियर से दुष्यंत उमरिया गए थे, उसके बाद भी कोई अच्छा और बड़ा शहर नहीं मिला। ऐसे में बच्चों के भविष्य की खातिर दोनों ने एक दूसरे से दूरियां बर्दाश्त की। अपने अपने मोर्चे पर दोनों ने टिके रहने में समझदारी समझी। दुष्यंत अपनी ओहदेदार नौकरी में अकेले रमे और मनी अपने बच्चों की पढ़ाई में। इन्हीं चंद सालों पर टिके बच्चों के भविष्य से वो कैसे समझौता करती।
दुष्यंत और उसने जिस तरह से टुकड़ों में अपनी ज़िंदगी जी है, वही जानते हैं। बच्चों की खातिर उसने और दुष्यंत ने अकेलापन सहा तो बच्चों ने भी तो दुष्यंत का साथ और सुविधापूर्ण जीवन जीने का मोह त्याग कर अपने भविष्य पर लक्ष्य साधा। सबकी त्याग तपस्या व्यर्थ नहीं गई। आज अविका बायोटेक लाइन में अपने करियर की उड़ान पर है तो वहीं अमोघ को एनआईटी भोपाल में दाखिला मिला। यकीनन सम्मिलित त्याग प्रयास के निमित्त मिला यह प्रतिसाद है। मनी को याद आया, जब ग्वालियर से उमरिया पोस्टिंग आई थी तो नक्शे में ढूंढी गई थी वो जगह। कारण कभी नाम भी नहीं सुना। ऐसी ऐसी जगहों पर तो दुष्यंत तबादले पर गए हैं। उसने ठंडी सांस भरी। अविका की पढ़ाई के लिए वह ग्वालियर क्या रुकी? अब तक नहीं निकल पाई। जब अविका बारहवीं करके इंदौर गई तो अमोघ आठवीं में आ गया था। उसके भविष्य की सोच उसने पाँच साल और बिता दिए, पूरे आठ साल तक दुष्यंत से दूरी। जहाँ उसे अफसोस से भरती तो वहीं दूसरी ओर दोनों बच्चों के आने वाले भविष्य की कल्पना में मन संतोष से भर जाता। वह और दुष्यंत एक दूसरे को तसल्ली देते कि बच्चों के हित में किए ये छोटे बड़े समझौते जीवन के वो रंग हैं, जो आने वाले समय में बरसात के बाद खिली धूप में इंद्रधनुष बनकर चमकेंगे और उन दोनों को संतोष और हर्ष से भर देंगे। माता पिता के दायित्व को निभा पाने की अनुभूति कितनी सुखद होती है। ये सफल बच्चों के माता पिता से कोई पूछे, जो भी हो, इतना लंबा समय बिताना आसान कहाँ रहा। अब जो अविका की शादी और हो जाए तो थोड़ी राहत मिले। राहत शब्द पर भूत भविष्य और वर्तमान की कड़ियों को जोड़ते विचार सहसा बिखर गए। सोच में डूबी मनी के मुँह से भरपूर ठंडी सांस के साथ कुछ अस्फुट शब्द फूट पड़े। अभी राहत कहाँ है? अविका की शादी और हो जाए तो। जाने कैसे ये शब्द रसोई में पानी लेने आए दुष्यंत के कान में पड़ गए। तो वे बोले बगैर न रह पाए। इतनी चिंता न किया करो। राहत तो खुद के महसूस करने पर निर्भर है। उसे जिम्मेदारियों से जोड़ोगी तो मान लो राहत कभी ना पाओगी। जिम्मेदारियों का कोई अंत तो है नहीं, होना भी नहीं चाहिए। दुष्यंत की बात का कोई जवाब देना उसने मुनासिब नहीं समझा। वैसे भी वो आजकल उसके रुकने के निर्णय को लेकर नाखुश थे। गलत नहीं कहा दुष्यंत ने, अनंत जिम्मेदारियाँ ही तो जीवन है। दुष्यंत का उसके जीवन में आना, बच्चों का जन्म, उनका पालन पोषण, फिर उनके भविष्य की जद्दोजहद। अब पुनः दुष्यंत का साथ, ये परिवर्तन ऋतुओं की भांति आए हैं। एक बार फिर दुष्यंत का साथ और सहारा, ये सुखद विचार आँखों में चमक लाया। तभी अमोघ की आवाज़ आई, मम्मी देखो क्या मिला। उसकी आवाज़ पर मनी दौड़ी। देखा तो अमोघ अविका की फ़ोटो उंगलियों से दबाए विजयी मुद्रा में यूँ खड़ा बोल रहा था, मानो अमूल्य दस्तावेज़ खोज निकाले हूँ। ये देखो जरा, अविका दीदी, फ़ोटो अभी स्कैन करके जीजू के पास भेजता हूँ।
बड़ा स्टाइल मारती हैं। हा हा हा। अमोघ बेतहाशा हंस रहा था। अमोघ की हँसी से मनी अपने कौतूहल को दबा नहीं पाई। जरा दिखा तो कौन सी फ़ोटो है? उसके कहते ही अमोघ ने फ़ोटो सामने कर दी तो वह चिल्लाई, ये कहाँ से निकाली है? इधर दे मुझे। पर अमोघ तो हँसी से लोटपोट हुआ जा रहा था। तस्वीर में दस साल की अविका अपने दो टूटे दांतों के साथ अपनी नानी के कंधे को पकड़े कुछ लड़की सी खड़ी थी। टूटे दांतों के साथ भरपूर हँसी बिखेरती अविका और अविका की नानी, हे भगवान, ये फ़ोटो भेजेगा तू? चल फ़ोटो इधर दे और एल्बम भी। उसके कहने पर अमोघ फ़ोटो लिए वहाँ से हट गया तो मनी ने दुष्यंत से शिकायत की, जरा मना करो उसे, कोई ऐसी बेवकूफ़ी ना करे। अविका को पता चला तो पूरा घर सर पर उठा लेगी। घर सर पर नहीं उठाएगी। इसकी बर्थडे ड्रेस वाली फ़ोटो सोशल साइट पर डालकर मज़े से कमेंट पढ़ेगी। हँसते हुए दुष्यंत किसी और फ़ोटो को देख मज़े से ठहाके लगा रहे थे। बिस्तर पर छोटे बड़े बिखरे ढेर सारे एल्बम देखकर वो चकरा गई। हे भगवान, ये पुराने एल्बम क्यों निकाले? अमोघ भी जिज्ञासावश दुष्यंत के पास आकर एल्बम की ओर झांकने लगा। जिस फ़ोटो को देख उसकी मम्मी पापा की हँसी रोके नहीं रुक रही थी, उस फ़ोटो को देखते ही उसने एल्बम दुष्यंत के हाथ से खींच लिया। अपनी फ़ोटो निकालकर एल्बम वापस बिस्तर पर फेंकते हुए वह फ़ोटो लेकर बाहर आ गया। पीछे पीछे मनी उसके हाथों से फ़ोटो लेने दौड़ी। उसे भय था कि अमोघ उसे फाड़ ही न दे। पहले भी वह ऐसी कोशिश कई बार कर चुका था, पर हर बार वो फ़ोटो बचा ली जाती थी। अम्मा और अमोघ की फ़ोटो। अम्मा की पकड़ से छूटने की कोशिश करता नंग धड़ंग अमोघ। वो नहाने से बहुत डरता था। अम्मा ज़बरदस्ती उसे नहलाने ले जा रही थी। नानी और नाती के भाव मुद्रा दुष्यंत ने अपने कैमरे में कैद कर लिए थे। जब तब उसे देखकर हँसी मज़ाक भी होता था, पर बड़े होते अमोघ की भावनाओं का ध्यान रखते हुए मनी ने इस फ़ोटो को एल्बम की किसी फ़ोटो के पीछे जतन से छिपा रखा था, जिसे आज दुष्यंत ने उजागर कर दिया। फ़ोटो अमोघ के हाथ लग चुकी थी। वो फटती उससे पहले मनी चिल्लाई, ना ना अमोघ, फाड़ना मत। देख तेरी नानी भी है उसमें। अब की ऐसी जगह रखूँगी कि कोई भी नहीं देख पाएगा, सच। नानी की और भी तो फ़ोटो है मम्मी, ये तो नहीं दूँगा। अविका को मिल गई तो? कैसे मिलेगी? दे इधर, मैं रखूँगी संभाल कर। तो कितना प्यारा लग रहा है, कितना छोटा है तो इस फ़ोटो में। छुटपन की ऐसी फ़ोटो कितनी क्यूट लगती है। मनी कह रही थी, जबकि अमोघ की उंगलियाँ उसे फाड़ने को तड़फड़ा रही थीं। वापस कर दे अमोघ, तेरी नानी भी है उस फ़ोटो में। अब की ऐसी जगह छिपाऊँगी जो मजाल है किसी के हाथ लग जाए। हाथ फैलाए वह फ़ोटो मांग रही थी। चेहरे पर घबराहट ऐसी थी, मानो फ़ोटो की नहीं दिल के टुकड़े होने जा रहे हों। तभी पीछे से आकर दुष्यंत ने अमोघ के हाथों से फ़ोटो ले ली। क्या कर रहे हो तुम? मैं तो मज़ाक कर रहा था, सच में कोई थोड़ी दिखाता। दुष्यंत ने फ़ोटो बचा ली, फिर भी मनी की बड़बड़ाहट जारी रही।
आप भी क्या लेकर बैठ गए थे? कोई काम न धाम बैठे बैठे सारे एल्बम ही बाहर निकाल लिए हैं। अरे तो क्या हो गया? दुष्यंत बोले तो अमोघ भी बोला, मम्मी, आप ही तो कहा करती थी कि फ़ोटो स्कैन कर सीडी बना लो। हाँ कहा था, पर आज के लिए ये काम नहीं था। ये नहीं कि अपनी पैकिंग कर लो, और आप अमोघ की पैकिंग करवाने की जगह पूरा घर फैलाए बैठे हो। कहाँ पूरा घर फैलाया है? एल्बम ही तो निकाले हैं, अभी रखता हूँ। कहते हुए दुष्यंत एल्बम समेटने लगे तो अमोघ भी उनकी मदद करने लगा। मनी के चेहरे पर तनाव देखकर वे धीमे से दुष्यंत से बोला, पापा, मम्मी का तो ये हमेशा का है। आप जब जब यहाँ से वापस जाते थे, मम्मी अपनी सारी भड़ास हम पर ऐसे ही निकालती थी। आपको मिस करने के चक्कर में शामत हमारी आती थी। वो शामत तो अब मेरी आने वाली है बेटा, जब तुम अपने हॉस्टल जाओगे। तुम्हारी मम्मी तुम लोगों को मिस करेंगी और भड़ास निकालेंगी मुझ पर। चलो सालों का हिसाब बराबर हो जाएगा। दुष्यंत के कहते ही अमोघ ने पापा की हथेली पर अपनी हथेली दे मारी, फिर हँसते हुए बोला, वो तो तब निकलेगी जब मम्मी आपके साथ रहेंगी। फ़िलहाल तो वो यही है, एक महीने के लिए आप बच गए। दोनों के कहे संवाद इतने धीमे नहीं थे कि मनी सुन न पाती। पिता पुत्र का दोस्ताना उसके मन को आनंद से सहला गया, पर वह बोली, रहने दो, ज़्यादा बातें मत बनाओ, बड़े मनोविशेषज्ञ बन गए हो ना। बात एक बार फिर घूम फिर कर उसके भोपाल न जाने पर आ गई। मनी, कुछ समय के लिए तो चलो, अमोघ का हॉस्टल भी देख लोगी। मौका देखकर मैं छुट्टी लेकर तुम्हारे साथ आ जाऊँगा। फिर सामान पैक कर भोपाल के लिए निकल जाएँगे। दुष्यंत की उम्मीद भरी नज़रों से मनी को कुछ कोफ्त सी महसूस हुई तो झुंझला पड़ी। ओहो, तुम तो बस पीछे ही पड़ जाते हो। कह तो दिया आऊँगी, पर बीस बाईस दिन बाद। क्या चक्कर है, कोई बात है क्या? हाँ बात है, दरअसल कल शाम अविका आ रही है। इस बार मनी ने अपने हथियार डाल दिए और अपने रुकने का राज उगल दिया। ओहो, कल मैं निकल रहा हूँ। अविका दीदी थोड़ा पहले प्रोग्राम नहीं बना सकती थी। अमोघ को अविका से न मिल पाने का अफसोस हो रहा था। वहीं दुष्यंत अभी भी ना समझ पाने की स्थिति में उत्तेजना से कुछ चिहुके। परफेक्ट, अविका आ रही है। ये तो बढ़िया है। वो कुछ और कहते उससे पहले ही मनी जल्दी से बोली, उसने ग्वालियर का टिकट करवाया है। पर क्यों? तुम कहो उसे भोपाल आ जाए। अभी तो चली नहीं होगी वहाँ से। तुम भी चलो, कितने दिनों बाद पूरी फैमिली इकट्ठी होगी। दो एक दिन के लिए अमोघ को भी हॉस्टल से ले आएँगे। दुष्यंत की आँखों में परिवार के प्रति कोमल भावनाएँ तैर आईं। मनी कुछ मायूसी से बोली, चाहती तो मैं भी यही थी, पर अविका नहीं मानी। नहीं मानी माने? वो यहाँ ग्वालियर रुकना चाहती है। पर क्यों? उसे भोपाल जाने में क्या दिक्कत है? तुम नहीं समझोगे, और हाँ अब इस बाबत अविका से कुछ कहना मत। पर क्यों? क्योंकि अब उसकी शादी होने वाली है, ग्वालियर छोड़ने से पहले वह यहाँ कुछ दिन रहना चाहती है।
दुष्यंत के चेहरे पर अजीब से भाव देखकर वह फिर बोली, ओहो, अब उसकी कुछ इच्छाएँ हैं। ये छोटी छोटी इच्छाओं की पूर्ति में मुझे सुख मिलेगा। अब ये भला क्या बात हुई? वो यहाँ क्यों रुकना चाहती है? और उसकी वजह से तुम भी रुकोगी? हाँ तो क्या हो गया? रुक जाऊँगी कुछ दिन और वो खुश हो जाएगी। ये कोरी भावुकता है, थोड़ी व्यवहारिक बनो। समझा करो दुष्यंत, शादी से पहले हर लड़की अपना मायका जी लेना चाहती है। मायका? अब ग्वालियर उसका मायका कब हुआ? अब तो भोपाल होगा मायका, कम से कम ढाई तीन सालों के लिए। यहाँ तो बस एक ठौर था जहाँ तुम और बच्चे मजबूरी में ठहरे। जो भी कहो, पर इस घर में उसका समय सबसे ज़्यादा गुजरा है। इस जगह से जुड़ाव स्वाभाविक है। जहाँ माँ बाप होते हैं वहीं मायका होता है। दुष्यंत अब भी सहमत नहीं थे तो मनी उसके हाथ को अपने हाथ में ले बोली, वो आएगी, घूमेगी, फिरेगी, पुरानी गलियाँ, तयशुदा ठेलों की जलेबियाँ, चाट पकौड़ी, चाय की चुस्कियाँ, खरीदारी और पुराने लोगों का साथ, सखी सहेलियाँ, उसे बहुत सुख देगा। क्या मनी, तुम अब बता रही हो? मैं समझाता उसे तो वो इस कोरी भावुकता में ना पड़ती। चलो कोरी भावुकता सही, पर उसकी भावनात्मक ज़रूरतों को समझना चाहती हूँ। सोचो दुष्यंत, हम भी अम्मा के आँगन गलियारे कहाँ भूले हैं। वो चली गई हैं, पर अब भी यादें टीस उठाती हैं। मेरठ की गलियाँ बाजार कहाँ भूले हैं। अपनी अविका थोड़े दिन यहाँ रहकर मौज तफरी करना चाहती है तो मत रोको उसे। दुष्यंत की बेचारगी से भरी निगाहें उस पर टिकी तो वह हंसती, इसलिए नहीं बता रही थी। तुम भला इन बेवकूफ़ियों के माने क्या समझोगे? तो मान रही हो ये बेवकूफ़ियां हैं? हाँ बाबा, मान रही हूँ, पर इसमें भी मजा है। मजा लो मुझे सजा देकर। अमोघ की तो मजबूरी है हॉस्टल में रहने की, पर तुम लोगों का यहाँ रुकना मेरी समझ से बाहर है। याद करो दुष्यंत, जब अम्मा बीमार पड़ी थी तो भैया अपने साथ उनको गुड़गांव ले जाना चाहते थे, पर अम्मा जबरन उस घर में रुकी थी जहाँ मेरा मन लगता था। वो जानती थी कि मेरा जी मेरठ में बसता है, मैं मायके को जीऊँ इस खातिर नहीं गई। तुम अविका की खातिर अपना डेरा सदा के लिए यहीं तो नहीं बनाने वाली हो। प्रकृति को वक्र करते दुष्यंत को देख मनी हंसकर बोली, कभी नहीं, अविका के जाते ही पैकिंग शुरू कर दूंगी। इसके बाद जहां अविका के पापा वहीं मैं, प्रॉमिस। प्यार से बोलती मनी को दुष्यंत सीने से चिपकाता फुसफुसाया, देख रहा हूं जब से बेटी की शादी पक्की हुई है तुम भावुक होती जा रही हो। बेटी आ रही है ठीक है, पर उसकी फरमाइशों के आगे पीछे दौड़ दौड़ खुद को थकाना लेना, अपना ध्यान रखना। ढेर सारी हिदायतों के बीच उसे छोड़कर दुष्यंत और अमोघ सुबह चार बजे की गाड़ी से चले गए थे। अस्त व्यस्त घर के बीच मनी को नींद नहीं आई, पर सुबह के चार बजे काम में मन भी नहीं लगा, सो आंखें मूंदे करवट बदलती रही। सोने जागने के भ्रम के बीच डेढ़ दो घंटे बीते। सुबह की किरणों और चिड़ियों की चहचहाहट के बीच वह उठकर बैठ गई।
खिड़कियों के बीच से आती धूप भली लग रही थी। चाय की तलब शिद्दत से महसूस हुई तो वह रसोई की ओर बढ़ गई। अमोघ दुष्यंत के लिए रास्ते का खाना, मिठाई, नमकीन और न जाने क्या क्या बनाने और रखने में पूरी रसोई में उथल पुथल सी हो गई थी। कितना भी पहले से तैयारी करे, पर चलते समय हड़बड़ी हो ही जाती है और ऐसे में सब अस्त व्यस्त हो जाता है। चाय कप में डालकर वह बाहर बालकनी की ओर आ गई। एकांत खराब लग रहा था। फैला घर सराय की भांति लगा। एक बारगी विचार आया कि वह बेकार ही रुक गई। बार बार दुष्यंत का कहा याद आ रहा था। घर क्या था, बस एक ठौर था। ठीक ही तो कह रहे थे दुष्यंत, यहाँ बच्चों की पढ़ाई लिखाई के खातिर रुकी, वरना दुष्यंत से अलग रहना सजा ही तो थी उसके लिए। उद्देश्य की पूर्ति के बाद पल भर रुकने का कोई औचित्य नहीं था, पर अब क्या, अब तो भोपाल अगले महीने ही जा पाएगी। चाय की चुस्कियों के बीच वह देर तक खड़ी रही, बेहद इत्मीनान से। आज उसे कोई जल्दी नहीं थी, खुद को थोड़ा विराम देकर न ऊर्जा बटोरना चाहती थी। सहसा मनी की नज़र एक मंजिला घरों की ओर उठ गई। छतों पर होती गतिविधियां साफ देखी जा रही थी। मन के खालीपन को बाहरी चहल पहल भरती गई। वो ध्यान से देख रही थी। कोई मर्तबान हिला हिला कर अचार को तेल में एक सार कर रहा था तो किसी के हाथ गीले कपड़ों को तेजी से तार पर डालते जा रहे थे। छत की जमीन पर पड़ी चादर पर दाल मसाले फैला रहा था तो कहीं बड़ियों की दाल फेंटी जा रही थी। फिरती दाल में तेजी से घूमते हाथ जैसे समय की रफ्तार दिखा रहे हों। अचानक एक बच्चे की ओर उसका ध्यान गया। नंग धड़ंग उस बच्चे को देख मनी मुस्कुरा उठी। वह अपनी माँ की गिरफ्त से बचने की पूरी कोशिश कर रहा था। उसकी माँ भी उसको नहलाने की जद्दोजहद में पूरी छत का फेरा लगा आई थी। अमोघ भी तो ऐसे ही उसे छकाता था। उस तस्वीर में कुछ ऐसा ही पल कैद था। बस उसकी जगह अम्मा की कोशिशों को दुष्यंत ने कैद किया था। उस साक्ष्य को कल अमोघ नष्ट करना चाहता था। मेरठ में जाड़ों के दिनों में अम्मा ऐसे ही धूप में अमोघ को नहलाती थी। कुछ पल दूसरों की दुनिया में सैर कराने के बाद वह भीतर चली गई। कमरे में अभी भी एल्बम एक दूसरे पर रखे थे। मनी ने उनको उलटना पलटना शुरू कर दिया था। एक के बाद दूसरा, तीसरा, छठा, सातवां एल्बम, जो विगत में जिए गए अनेक पल अपने में समेटे थे। बीते दिनों के साक्षी ये एल्बम हर तस्वीर के साथ उसके अतीत को जीवंत किए थे। तभी एक तस्वीर ने उसका ध्यान अटकाया। उस तस्वीर में अविका टोकरी में अपने खिलौने रख रही थी और उस टोकरी से एक गेंद अमोघ उठाने के प्रयास में है। मनी मंत्रमुग्ध सी अपने बच्चों को खेलता देख रही है तो वहीं बैठी अम्मा लाड से मनी को देख रही हैं। ये तस्वीर दुष्यंत ने खींची थी। वो हंसते थे इसे देखकर कि इसमें कोई भी कैमरे की ओर नहीं देख रहा है। एक पूरा एल्बम तो अम्मा का ही था। जब अमोघ का जन्म हुआ था तब अम्मा उसके पास आई थीं। ये सभी तस्वीरें उसी वक्त की थीं। अमोघ के जन्म के समय वो काफ़ी दिनों तक रुकी थीं, शायद एक डेढ़ महीने। वो देर तक तस्वीरें देखती रहीं।
अविका की चोटी गुहती अम्मा, अमोघ की मालिश करती अम्मा, जाने किस बात पर उसके साथ बेतहाशा हंसती अम्मा, दोनों बच्चों से तरह तरह के लाड लड़ाती अम्मा। अम्मा एक युग थी, वो युग जो बीत गया। रह गई तो उनकी मनभावन यादें। उसे याद आया अमोघ के जन्म के समय उसकी देखभाल के लिए अम्मा ने आने का निर्णय लिया तो उसने ऐतराज किया, कहा था, अम्मा अभी आओगी तो हम तुम्हें घुमा फिरा नहीं पाएंगे। उसके कहने पर अम्मा बोली थी, कैसी बात करती है मनी, बच्चे की डिलीवरी के समय अकेली रहेगी? नाना, बच्चे के जन्म के समय माँ का भी दूसरा जन्म होता है, अभी ना आई तो क्या फायदा बिटिया। मनी भले ही अम्मा की उम्र और सुविधाओं को देखते हुए मना कर रही थी, पर सच तो यही था कि वो खुद भी अकेले डर रही थी। अम्मा ने आकर उसकी हर चिंता हर ली थी। अविका तो नानी का आंचल पल भर न छोड़ती थी। आते ही हरीरा, लड्डू, मेवे, पंजीरी, जाने क्या क्या तैयार कर दिए थे। डेढ़ महीना रुक कर गई थीं, तब भी ढेरों पकवान बना गई थीं। अविका को अपने हाथ से खाना खिलाना, अपने खिलौने समेट कर रखना सिखा गईं। साथ ही मनी को हिदायत दे गईं, इसकी आदत न बिगड़ने देना, अमोघ छोटा है, जिम्मेदारियां बढ़ जाएंगी। अविका बड़ी हो रही है, छोटे छोटे काम खुद करने दिया करो। और हाँ, तुम भी हर काम के लिए नौकरों को बैठे बैठे ऑर्डर मत दिया करो, जरा उठकर चला फिरा भी करो। अम्मा चिंतित हो उसकी बढ़ी कमर और पेट को देख कहती। अम्मा के साथ रची बसी अनेकों स्मृतियों के बीच वो रह रह मुस्कुरा उठती। तस्वीरों को निहारती वह बीते दिनों की गहन अनुभूतियों में डूबती सी चली गई। एक बात पर गौर किया उसने, अम्मा के साथ खींची प्रत्येक तस्वीर में उसके चेहरे पर बच्चों सी सरलता और निश्चिंतता थी, जबकि मुस्कुराती अम्मा के चेहरे पर चिंताएं भी मुस्कुराती प्रतीत हो रही थीं। तस्वीरों पर स्थिर नजरों के बीच मधुर स्मृतियां चलायमान थीं। मनी बीते उन दिनों में डूब गई जब दुष्यंत के साथ उसके ऐशो आराम भरे दिन बीत रहे थे। मनी के आगे पीछे नौकरों की कतारें देखकर भी घर आई अम्मा के चेहरे पर चिंताएं घिराती। खुशी के साथ चिंताएं देख मनी को आश्चर्य होता। वो सोचती, ये अम्मा भी अजीब है, क्यों नहीं खुश रहना सीखती। अम्मा जब तब उससे टोह लेती, क्यों मनी, दामाद जी तो अभी यहाँ रहेंगे ना, तबादला नहीं होगा? और हाँ होगा तो तू भी साथ ही जाना। अम्मा की घुमावदार बातों का सीधा जवाब देती, अच्छी जगह होगी तभी जाऊंगी मैं। तो क्या अकेले रहेगी? अम्मा के चेहरे की झुर्रियां और गहरा उठती तो वो झुंझला कर कहती, अम्मा बच्चों के लिए तो बहुत कुछ करना पड़ता है, वो अब बड़े हो रहे हैं, अपने आराम के लिए क्या उनका भविष्य नहीं देखूंगी? उसकी बात पर अम्मा उसास भर सोचती, कैसे संभालोगी अकेले, कैसे काम चलेगा? वो कुछ कहती तो नहीं, पर आंखों में पड़ गई चिंताओं की डोरियां सब कह देती। वो भी कहाँ ज्यादा देर तक चुप रह पाती, थोड़े मौन के बाद कहती, तुम्हारे पास ये सुविधाएँ तो होंगी ना? सुविधाएँ मतलब सरकारी नौकर चाकर? क्या अम्मा, ये सब मेरे लिए थोड़े है। जहाँ ये जाएँगे नौकर चाकर और सुविधाएँ भी जाएँगी इनके साथ। उसकी बात पर अम्मा चिंतित हो कहती, मुझे तुम्हारी चिंता होती है, तुम लोगों की आदत। अरे आदत का क्या है अम्मा, सब पड़ जाती है। कहना आसान है, कुछ मुश्किल नहीं है। क्या पहले मेरा काम नहीं चलता था इनके बगैर? वो कहती तो अम्मा चुप हो जाती। झुर्रियाँ और चिंताओं की रेखाएँ आपस में घुल मिल जाती तो वो और बूढ़ी लगती। उनको गंभीर मुद्रा में बैठे देख उसे बुरा लगता। वो मन ही मन सोचती कि ये खुश रहना कब सीखेंगी। फिर जल्दी ही अम्मा उसे टोकती, सुन तू बात बात पर नौकरों को मत बुलाया कर, खुद उठकर। लो सुनो इनकी बात। वो हंसती हुई अम्मा से फिर कहती, इन सबको काम क्यों ना बताऊँ, इन सब के शक्ल देखने के लिए थोड़े रखा है। देख बेटिया, अपने हाथ से काम करने में कोई बुराई ना है, काम की आदत रहेगी तो शरीर भी फिट रहेगा। ये बोलती अम्मा न जाने कितने लोगों का उदाहरण दे डालती, जिन्होंने आराम के चलते अपने शरीर को जंग लगा दिया, बीमार कर दिया खुद को। उनके किस्सों को सुनकर वो कोफ्त से भर जाती, पर अम्मा चुप न होती। इस स्थिति में वो उनकी दूरदर्शिता के आगे नतमस्तक हो उनके गलबहियां डालकर कहती, अम्मा खुश रहना सीखो, कल की कल देखेंगे, आगे की सोच आज की मश गंवाना बेवकूफ़ी है। उसे अपनी धुन में मस्त देख अम्मा की अनुभवी नजरें ताड़ जाती कि समझाना बेकार है। आदतों के विपरीत जीवन शैली को अपनाना असंभव नहीं तो आसान भी नहीं है। कुछ मौन के बाद उसके सुख सुकून को देख अम्मा उसकी बलैयां लेती। किसी की नज़र ना लगे कुछ इसी तर्ज पर तो वह हंस देती। अम्मा के बारे में सोचती मनी एक और एल्बम को हाथ में ले चुकी थी। उसके शिमला प्रवास का साक्षी था वो एल्बम। गर्मियों की छुट्टियों में अचानक ही शिमला जाने का प्रोग्राम बनाकर दुष्यंत ने उसे चौंका दिया था। गर्मी में सर्दियों का एहसास उसे और बच्चों को बड़ा सुखद लग रहा था। अचानक बने इस प्रोग्राम से आनंदित हो अपनी खुशियों और आह्लादित पलों को सबसे पहले उसने अम्मा से साझा किया था। याद आई अपनी उत्तेजना। अम्मा कैसी हो? मैं शिमला से बोल रही हूँ। हैं, तू कब गई वहाँ? विस्मय और खुशी से अम्मा बोली तो उसने बताया, अरे अम्मा अभी कुछ देर पहले ही पहुंचे हैं, काफी दिनों से बच्चों को कहीं घुमाया नहीं, सो दुष्यंत ने बना लिया कार्यक्रम। अरे वाह मनी, गर्म कपड़े तो ले गए हो ना तुम लोग? अरे हाँ अम्मा, जानती हो यहाँ तो हीटर लगा है, कल बरसात हुई तो ठंड बढ़ गई। अरे वाह, अम्मा यूं पुलक पुलक जाती थी मानो फोन के तारों से कुछ ठंडक उसने भेज दी हो। जेठ की भयंकर गर्मी में उसका हीटर के पास बैठना उनके लिए अजूबा थी, जहां भाई बहन उसे छेड़ते हुए ताना मारते, अच्छा तो महारानी शिमला में बैठी हुई हैं और हम यहाँ गर्मी में झुलसे जा रहे हैं, क्या ठाठ हैं जी। खुद तो शिमला में ठंड के मजे लूट रहे हैं और हम गर्मी में सड़ रहे हैं। वहीं अम्मा शिमला की ठंडक में आकंठ डूबी आह्लादित कहती, अच्छा किया मनी जो चली गई।
कुछ दिन और रह ले, जितनी गर्मी निकल जाए बढ़िया है। अम्मा के शब्दों में उनके मन की जुड़ाहट, तरावट वो साफ महसूस करती। ऐसा लगता मानो शिमला की सर्द हवाएं उनके मन को छूकर वापस आई हों। तब उसे मेरठ में पड़ती गर्मी और पसीने से सराबोर पल्लू से चेहरा पोंछती अम्मा याद आती, जिस पर जो बिजली चली जाए। इस कल्पना से वह अपराध बोध से भर संकोच से कह उठती, अम्मा तुम कैसी रह रही हो, बिजली तो आती है ना वहाँ, बड़ी गर्मी होगी। इस बात पर अम्मा तसल्ली सी देती आवाज में कहती, हाँ मौसम गर्मी का है तो थोड़ी बहुत गर्मी तो लगेगी ही। तो आप लोग कैसे? अरे तुम चिंता मत करो, मजे से रहो वहाँ। अभी तो तुम लोगों के घूमने फिरने के दिन हैं, तुम घूमोगी तो मेरा जी जुड़ाएगा। अम्मा यह बोलकर उसकी फिक्र धुएं में उड़ा देती। तो वो फिर उत्साह में भरकर शिमला के किस्सों से अम्मा को तरोताजा कर अपनी दुनिया में मस्त हो जाती। मनी को याद आया इस बात को लेकर दुष्यंत उसे हमेशा चिढ़ाते हुए कहते, अम्मा को बताए बगैर तो तुम्हारी खुशियां अधूरी हैं। कैसे समझते वो कि अम्मा से हर बात साझा करने पर दुख घट जाते और खुशियां कई गुना बढ़ जाती थीं। आज अम्मा की अनुपस्थिति एक शून्य बनकर उभरती है, एक ऐसा खालीपन मन में पनपता है जिसे कोई भर नहीं सकता। भावुक होती मनी का ध्यान घंटी की कर्कश ध्वनि ने खींचा। अम्मा की स्मृतियों से बाहर आई तो देखा दरवाजे पर शक्कुबाई खड़ी थी। उसे देख मनी के चेहरे पर सुकून की रेखा आई। फैले घर को त्योरियां चढ़ाकर आंखें छोटी बड़ी करती शक्कुबाई से मनी ने पूछा, तुम्हें इतनी देर कैसे हो गई? जल्दी जल्दी काम पर लग जाओ। साहब और अमोघ आज सुबह ही निकले हैं और आज अविका भी आ रही है। बड़ा काम फैला है। हाँ हाँ दिख रहा है। आज ठाकुर जी भी जागे नहीं हैं शायद। पूजा घर की ओर नजर दौड़ाते हुए बोली तो मनी ने मजाक, हाँ रे सोचा आज भगवान जी भी छुट्टी का मजा ले लें। भाभी जी सोच रही हूँ मैं भी इतवार के दिन छुट्टी लेना शुरू कर दूं। बिना किसी भाव के बोलती शक्कुबाई के फैसले से आतंकित मनी घबरा कर बोली, बस कर, ऐसा अन्याय करके मेरी हालत मत खराब कर। अविका के रहते इन दिनों कोई नागा मत करना। और हाँ, आज बस साफ सफाई कर लो। सुबह रास्ते के लिए पूड़ियाँ बनाई थी, वो रखी हैं, तुम भी चाय के साथ ले लेना। मनी के खुशामदी लहजे पर शक्कुबाई ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी। झाड़ू बुहारती शक्कुबाई से उसने स्नेह से कहा, सुनो जरा शाम के खाने की तैयारी करवा देना। अब कौन आ रहा है? शक्कुबाई के विचित्र ढंग से चढ़ी त्योरियों को देख मनी विस्मय से बोली, अरे अभी तो बताया अविका आ रही है। अविका बेटिया? शक्कुबाई के लहजे में परिवर्तन आया। हड़बड़ी में वह मनी से बोली, अभी उधर से निकली तो नहीं? क्यों, कोई काम था क्या?
हाँ है ना, मेरा सामान है कुछ। तुम काम करो, अगर तुमने उसे बोला होगा तो ले ही आएगी। मनी के कहने पर आंखों में विचित्र सी चमक लिए वह तेजी से काम को निपटाने लगी। शक्कुबाई की फरमाइश हमेशा ही अविका पूरी करती है, इसलिए उसका खास इंतजार और ख्याल करती है वह। हालांकि घर के अस्त व्यस्त हाल को देख वह खुश भी नहीं दिखी। ऐसे में मनी ने उसके सामने से हटना उचित समझा। बैठक के शयन कक्ष में आकर बिस्तर पर फैले एल्बम को उठाकर वह बक्से में जमाने लगी। कुछ देर पश्चात शक्कूबाई के लिए चाय बनाई तो खुद के लिए भी दो घूंट चाय कप में डालकर उसे उठाए बालकनी की ओर चली आई। शक्कूबाई के आने से वो अब निश्चिंत थी। निश्चिंतता में दूर क्षितिज को निहारती आंखों के सामने भूली बिसरी यादें खट्टे मीठे बेल करौंदे के साथ सी मुंह के साथ मन में भी घुल गईं। अम्मा अभी भी उसके विचारों में काबिज थीं। किस तरह वह मीलों दूर बैठी अपनी बिटिया के दिल का हाल जान लेती थी। इधर दुष्यंत उधर बाबूजी अम्मा से पूछते। सवाल एक ही होता, क्या बात करती हो तुम दोनों घंटों? जवाब भी लगभग एक सा होता, बस वही इधर उधर की, कोई खास बात नहीं। बातें बेशक खास ना हो, पर रिश्ता बेहद खास था। तभी तो इधर उधर की वो मीठी बातें मीठी गोलियों सी लगती, जिनको चुभलाते ही रोजमर्रा की पीड़ा गायब हो जाती। इधर उधर की कहते सुनते दोनों एक दूसरे के मन भीतर गहरे उतर जाती। याद न रखने वाली बातें जो बेशक खास नहीं थीं, बावजूद इसके मन के कोने में हमेशा के लिए ठहर गई थीं। यहाँ दुष्यंत हंसते तो वहाँ पिताजी कि ये भी भला कैसी बातें होती हैं। आज क्या बनाया, क्या खाया, मेहरी आई या नहीं। मनी के होठों पर स्मित मुस्कान और मन में हुक दौड़ गई। क्या जाने ये लोग किन संवादों में कैसी मरहम सी ताकत थी। अम्मा के अलावा और कौन उसकी आवाज़ से भाप सकता है। क्या हुआ री मनी, आज कुछ सुस्त सी लागे है। अम्मा फोन पर उसकी आवाज़ सुनते जब कहती तो वह बताती, अरे अम्मा आज मेरी काम वाली नहीं आई है। ओह, अम्मा के शब्दों में विवशता उभर आती। कुछ देर बाद फिर फोन करके हालचाल लेती तो वह अपनी खीज अम्मा से साझा करती। अम्मा कहती, यहाँ होती तो चने का साग खिलाती, चलो अब परेशान मत हो, ऐसा करो आज कुछ हल्का फुल्का बना लो, काम मत फैलाओ, खिचड़ी बना हल्की रहेगी, कभी कभी हल्का खाना सही होता है। और हाँ, अपनी काम वाली को बोल नागा न किया कर, बड़ी दोस्त है, मोई ना आए तो कम से कम बता तो दे। अम्मा के स्वर में उतरा रोष उसकी सारी थकान उतार देता। थकी थकी आवाज का लहजा सहसा गायब हो जाता। वो चहक कर कहती, तुम चिंता ना किया करो, ये तो सब चलता रहता है। अपने घुटने का हाल बताओ, दर्द कैसा है? मनी के पूछते ही वो कहती, अब क्या बताऊं, इतना बोल अम्मा सहसा चुप्पी साध लेती, पर चुप्पी कह जाती, ये दर्द अब ठीक होने वाला नहीं। मनी बेचैन हो फिर पूछती, बहुत दर्द है क्या? मनी को चिंताओं से तारती वो झट कहती, हाँ हाँ, रुपए में एक आना फर्क पड़ा है, बढ़ती उम्र के रोग हैं, दवा ले रही हूँ, अब धीरे धीरे जाएगा। उस वक्त दर्द का आना आंकने की फुर्सत उसे नहीं होती, पर बातों की कड़ियां जो लंबी लंबी लड़ियां बुनती, उनसे अपूर्व संतोष प्राप्ति होती। आज ये सब याद करके ताजुब होता कि इतनी दूर रहकर भी अम्मा उसके आसपास कैसे बनी रहती थी। आज अम्मा से कुछ साझा न कर पाने की छटपटाहट मन को ऐसा आर्द्र कर जाती कि नमी आंखों में उतर आती। अम्मा के रहते कभी ये न सोचा कि वो कभी जाएंगी भी और उनकी अनुपस्थिति इस कदर खलेगी। वो चालीस की हो गई थी, पर बचपना था, एक निश्चिंतता थी, उसकी चिंता करने वाला कोई है। इस ख्याल से उसे अपने चारों ओर एक कवच सरीखा सुरक्षा का एहसास बना रहता था। उसे याद आया कि जब कभी वो अम्मा से पूछती, अम्मा मैं कैसी लग रही हूँ? इस प्रश्न पर अम्मा मुस्कुराकर बोलती, मेरी मनी तो बिल्कुल पहले जैसी है। उनकी ये बात उम्र की रफ्तार घटा देती, उसे भी तो अम्मा पहले जैसी ही लगती। बच्चे बड़े हो रहे थे, उसकी उम्र भी बढ़ रही थी, फिर अम्मा की उम्र कैसे ना बढ़ती। पर उम्र दराज होती अम्मा की ओर तो कभी ध्यान ही नहीं गया कैसे वो अचानक कमजोर लगी और साल दर साल कमजोर होती ही चली गई। और एक दिन आया जब सहसा वो बिना कुछ बोले इस दुनिया से कूच कर गई। काश उन दिनों वो जान जाती तो कुछ सेवा ही कर लेती, पर ऐसा कहाँ हो पाया। सदा अम्मा ही उसकी चिंता में डूबी रही। हाँ, अपने आखिरी दिनों में वह कुछ खामोश सी हो गई थी। गंभीर चेहरा, सोच में डूबी आंखें, चिंता की अतल गहराइयों से निकली आवाज में वो यकाएक कह उठती, बिटिया चलती फिरती रहा करो, चलती फिरती देह में जल्दी जंग नहीं लगता है। ये बातें तब की थीं जब वह दुष्यंत के साथ सारे ऐशो आराम के बीच रह रही थी, जब घर में उसके उठने से पहले ही काम की पूर्ति सेवा कर देते। अम्मा और उनकी याद में रची बसी अनेक कही अनकही। मेम साहब बर्तन हो गए, जाती हूँ। शक्कूबाई के बोलते ही विचारों के भटकते कारवां को थाम वो चिल्लाई, अरे सुन जरा, करेले छिलकर नमक लगाकर रख दे, थोड़ा मसाला भी पीस दे, अविका के लिए बनाने हैं। अविका के नाम पर शक्कूबाई चुपचाप करेले निकालने लगी। छीलते वक्त बोली, अविका दीदी तो करेले नहीं खाती थी। शक्कूबाई की बात पर मनी बोली, हॉस्टल में खाना सीख गई है, अब तो भरवा करेले बहुत पसंद हैं। अविका का चेहरा आंखों के सामने घूमा तो वो भी जल्दी जल्दी शक्कू के साथ करेले छिलवाने लगी। शक्कू बोली, मेम साहब अब की दीदी आए तो उनको ट्रेनिंग दे देना। ट्रेनिंग का है कि? मनी के आश्चर्य पर शक्कू तरस खाती सी बोली, क्या मेम साहब, दीदी की शादी होने वाली है, क्या घर का कामकाज सीखेंगी नहीं? वक्त के साथ सब संभाल लेगी, तुम भी कुछ भी बोलती हो। मनी को शक्कूबाई की टिप्पणी कुछ अच्छी नहीं लगी तो वह अलग बात है।
कि उसमें गलत कुछ भी नहीं था। वो भी तो अक्सर ऐसा ही सोचती है। एक पल को अविका उसे बच्ची लगती तो दूसरे पल उसके बड़े होने का बोध होता। नौकरी के साथ वैवाहिक जीवन के बीच तालमेल आवश्यक था। नई जिम्मेदारियों को कैसे संभाल पाएगी, ये विचार उसे चिंतित कर देता। हालाँकि थोड़ा बहुत कामकाज सिखाया है, दो हाथों से चार काम कैसे ले, ये गुण भी सिखाए हैं, पर अविका कुछ मूडी है, ठीक वैसे ही जैसे कभी वो हुआ करती थी। मनी आजकल न केवल अविका के लिए चिंतित है, अपितु अपनी छवि को लेकर भी वो सचेत रहती है। उसके किसी काम से खुद का बेढंगापन जाहिर ना हो, इसका वो खास ख्याल रखती है। अब पिछली बार की ही बात ले लो, किस तरह आम के अचार की फरमाइश करके अविका ने उसे चौंका दिया था। मम्मी, अब की बार आम का अचार बनाना बिल्कुल नानी जैसा। पर तुम तो अचार वचार खाती नहीं। वो भचक्की सी अविका को ताक रही थी। अपने लिए नहीं, सहेलियों के लिए ले जाना है। मैंने बहुत तारीफ़ की है, नानी बनाती थी, तो आपको भी आता होगा ना। उसकी फरमाइश पर मनी मन ही मन झंझला गई थी। अम्मा तो कब अचार डाल देती थी, वो कहाँ जान पाती थी, और जानती थी तो भी कहाँ नज़र मारती थी। हाँ, जब अम्मा बड़े मर्तबान से मनी का हिस्सा निकालती थी, तब अचार की सौंधी महक नथुनों में घुसकर मन के कोने में ठहर जाती थी। वो महक आज तलक भी नहीं गई, न मन से न दिमाग से। महीनों तक अम्मा के बनाए अचार की धूम रहती। अचार खत्म होता तो शुरू होता अम्मा से मिलने का इंतजार। चटपटे अचार और बड़ियों की फिर पोटली बनती। उसने तो ये चीज़ें कभी बनाई ही नहीं। एक दो बार अम्मा ने सिखाने की कोशिश की तो भी उसने मन से नहीं सीखा। अरे अम्मा, आजकल कौन बनाता है, धूप ही नहीं आती, समय ही नहीं मिलता, वगैरह वगैरह। कितने बहाने। पर उस दिन अविका की मांग पर झट इंटरनेट पर रेसिपी खोज डाली। अम्मा जैसा स्वाद तो नहीं था, पर बुरा भी नहीं था। अविका की कल्पना में मनी द्वारा बखान किया स्वाद ही रचा बसा होगा। उसने कौन सा खुद खाया था, जो कभी खाया भी होगा तो कौन सा याद रहा होगा। तभी तो उसकी इंटरनेट वाली रेसिपी पर अम्मा के अचार की मोहर लग चुकी थी, जिसका एक फ़ायदा तो हुआ, अम्मा की बड़ियों अचार पर जीती मनी अब ये सब खुद बनाने लगी थी। बेटी कभी मांगेगी तो क्या वो बाजार से खरीद कर देगी? जो काम खुद के लिए नहीं किया वो अब अपने बच्चों के लिए करने लगी। काश अम्मा भी उसके हाथ का स्वाद चखती तो क्या कहती। वाह, मेरी बिटिया के हाथों का स्वाद कोई कम नहीं, यही कहती शायद। मेम साहब मसाला भी पीस दिया, जाती हूँ। मनी के खुशामदी बोल उसे किसी और काम में अटकाते उससे पहले ही शक्कू तेजी से बाहर निकल गई। घर के सिमटने से उसके भीतर एक नई ऊर्जा आ गई थी। लगे हाथ खाने की तैयारी भी कर डाली। अलमारी में ज़्यादा जगह चाहिए, इस बात को लेकर दोनों भाई बहन झगड़ पड़ते थे। आज अमोघ का बहुत कम सामान था, इस कारण उसे जगह बनाने में दिक्कत नहीं हुई। अविका की अलमारी पर जब अमोघ ने कब्जा जमाया तो अविका बहुत चिढ़ती थी।
मम्मी, अभी से मेरी जगह पर अतिक्रमण हो गया है, क्यों? यही सब विचारते वह दोपहर तक किसी न किसी काम में लगी रही। अविका के आने के पहले ही उसके होने के एहसास ने मनी को अकेलापन महसूस नहीं होने दिया। शाम कब हुई पता ही नहीं चला। शाम बीतते करीब सात बजे के आसपास लगातार बजती कॉलबेल ने उसके आने की सूचना दर्ज करा दी। पहले एक सुरभित बयार का झोंका, फिर आंधी तूफ़ान की तरह वह पूरे घर में विचरती रही। बिना किसी रुकावट के वह अपने कपड़े, टिकट, खाने पीने से लेकर टीटी से झगड़े, आसपास के यात्रियों के सर चढ़े छोटे बच्चों की उधम, ऑटो वालों की तानाशाही सहित न जाने कितने मुद्दों पर बात कर चुकी अविका। अब थकी सी टीवी के रिमोट से मनपसंद चैनल को खंगाल रही थी। मनी भी उसकी फरमाइश पर दौड़ दौड़ थक चुकी थी। कमरे में आई तो निढाल पड़ी अविका की मनुहार करते बोली, ये अपना ही घर है क्या? पूरे घर में अविका का सामान फैला था। उस और माँ का इशारा समझ अविका गले में बाहें डाल बोली, ये अविका घर है मम्मा। उसके नाटकीय ढंग पर मनी मुस्कुरा पड़ी। दो तीन दिन खूब रौनक बरसी। किसी ने ठीक ही कहा है, बेटियाँ खुदा का नूर होती हैं। फिर भी मस्त मौला अविका को देख वो चिंता में घिर जाती। समझती थी कि आजकल की जॉब ओरिएंटेड लड़कियाँ क्या जाने घर के कामकाज, पर घर तो चलाना ही है, कैसे मैनेज करेगी अविका सब? मनी चिंता से घिर गई। उसे याद आया, पिछली बार जब वो दुष्यंत के साथ अपनी होने वाली समधिन के घर गई थी तो उनका सलीका देख अभिभूत हो गई थी। अविका की होने वाली सास डॉक्टर होते हुए भी घर को करीने से रखती है। बिस्तर पर छोड़ी अविका की गीली टॉवेल देख उसे उसकी होने वाली ससुराल के गुसलखाने में बाँस की टोकरी में करीने से रखे टॉवेल याद आए। अविका की शादी होने वाली है, कुछ सलीका तो उसे सीखना होगा। सोचती हुई मनी खुद को रोक नहीं पाई। अवी को हल्के से डांटती हुई कहने लगी, अवी अपनी ससुराल में भी क्या ऐसे ही तूफ़ान मचाएगी? गीली टावल हाथ के हाथ धूप में नहीं डाल सकती? अभी कंप्यूटर के स्क्रीन पर आँखें गड़ाए धीमे से बोली, डाल दूँगी बाद में। घर पर मैं हूँ, कोई नौकर नहीं जो तेरे पीछे घूमे। मम्मी पापा को बोलो छोटू को भेज दिया करे जब मैं आती हूँ तो। पर अविका ये ठीक नहीं है, अपना काम खुद करना चाहिए। जब हॉस्टल में सब अपने आप करते हो तो घर पर इतना आलस क्यों है? वैसे भी दूसरों पर निर्भर रहने से जीवन नहीं चलता। कुछ दिन मुश्किल लगता है, फिर काम की आदत हो जाती है। पराए घर जाना है, कुछ आदतें खुद में डाल ले। अभी अच्छा रहेगा। सुनियोजित होने का सबसे अच्छा तरीका है, जो चीज़ जहाँ से उठाई जाए उसे वापस वहीं पहुँचा दिया जाए। अभी तो मैं हूँ, ठीक है, पर कल को।
बोलती मनी के मुंह पर अविका अपना हाथ रखे हंसते हुए बोली, देख रही हूँ, जब से मेरी शादी तय हुई है तुम मेरी चिंता बहुत करने लगी हो। तेरी नहीं रे, तेरी सास की चिंता है मुझे। मेरी सास की चिंता ना करो। कैसे ना करूं अभी? देखो मम्मी, या तो मैं अपनी सास जैसी बन जाऊंगी या उनको अपने जैसा बना लूंगी। मतलब? मनी हैरान थी और अविका मस्ती में अपनी माँ की सारी फिक्र को धुएं में उड़ा बेतहाशा हंस रही थी। मनी ध्यान से अविका को देख रही थी। हंसती हुई अविका उस समय उसकी परछाई लगी। अविका की हंसी थमी तो वह मनी का हाथ पकड़कर दर्पण के सामने ले आई। मम्मी अपनी शक्ल देखो, कैसी हैरान परेशान सी लग रही हो। मेरी चिंता मत किया करो, मैं सब मैनेज कर लूंगी। आप ज़्यादा परेशान होंगी तो रिंकल्स आ जाएंगे चेहरे पर। अभी ध्यान से उसके चेहरे को देखते हुए बोली। फिर धीरे से उसकी माथे की सलवटों को अपनी उंगलियों से तानते हुए ठीक करने लगी। मनी उसकी मनभावन हरकतों से अभिभूत कभी उसको तो कभी अपने चेहरे को बारीकी से दर्पण में ताकने लगी तो पाया हंसती हुई अवी के चिंतामुक्त चेहरे पर सालों पहले वाली अपनी छवि और स्वयं के चिंतायुक्त चेहरे पर अपनी अम्मा की छवि। ये क्या, उसने खुद को चिकोटी काटी। ऐसा लगा अम्मा दर्पण के उस पार से हंसती कह रही हूँ, क्यों री मनी, तू तो मेरी जैसी हो गई है। कहा करती थी ना अम्मा फालतू की चिंता करती हैं, जो है उसमें खुश रहना सीखो। तो बता क्यों अब ना खुद खुश रहती है ना अवी को खुश रहने देती। अम्मा के स्वर में प्यार उलाहना दोनों था। अम्मा उसे क्या समझाना चाह रही थी। हाँ बाबा समझ गई, सहसा मनी के मुंह से निकला तो अभी त्योरियां चढ़ाए विस्मय से बोली, क्या समझ गई? एक पल को मनी अचकचा गई। क्या वो सचमुच अम्मा से बतियाने लगी है? पर दूसरे ही पल संभल कर अवी से बोली, हाँ हाँ समझ गई, तू भी बदलेगी एक दिन। और वो एक दिन आएगा कब? अवी के परिहास पर मनी ने भी जवाब दिया, जब तेरी गोद में तेरी छवि के लिए एक सुंदर राजकुमारी आएगी तब। लो जी, हमारी मम्मा का तो जवाब नहीं। बिना किसी भाव के उसास भरती अवी अपना एक हाथ हवा में लहराकर अब भी कह रही थी, हमें सुधारने के लिए हमारी प्यारी मम्मा किसी भी हद तक जा सकती है। अरे मेरी शादी तो हो जाने दो, तभी तो आप आएगी। कौन? अरे वही राजकुमारी। राजकुमारी शब्द अवी ने फुसफुसाते हुए उसके कान में कहा तो मनी उसे झिड़कते हुए बोली, हट बेशर्म, कुछ तो शर्म कर। कैसे शर्माऊं मम्मा? कैसे? अवी ने ठुड्डी पर उंगली रखकर गर्दन को एक तरफ रखकर बेहुदा तरीके से शर्माने का स्वांग किया तो मनी ने उसे बाहों में भर लिया। कपाल चूमते हुए उसे नजर भर निहारने का प्रयत्न किया पर निहार नहीं पाई। पनिया गई आंखों को उससे चुराते हुए उसे अपने सीने में भींच लिया। मुंदी तरल आंखों से दो बूंद नीचे ना चाहते हुए भी टपक गई और वह बिटिया को छाती से चिपकाए उसके सुखद और सुनहरे भविष्य में डूब गई, ठीक वैसे ही जैसे अम्मा अक्सर डूब जाया करती थी। अभी आप सुन रहे थे मीनू त्रिपाठी जी की लिखी कहानी अम्मा।